आप सब को पता ही होगा कि बिहार में अभी पंचाय चुनाव चार रहा है और बिहार में नौवे चरन का मतदान भी हो चुका है और आज नौवे चरन का रिजल्ट भी घोसित होने जा रहा है तो गाज अगर आप बिहार से हैं और सभी चरनों का रिजल्ट देखना चाहते है पंचाय चुनाब का तोगाज इस वीडियो में अन्टक बने रहे है। कि आज के इस वीडियो में मैं आज आप सब को बताने वाला हूँ कि आप बीहार में पंचाय चुनाब का रिजल्ट कैसे चेक कर सकते हैं. हेलो गाज मेरा नाम MENPOMS SNG और आप सुझ इका सोगत है अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करने और बगर में बेल का इकन है उसे प्रेस करने तक हमारी वीडियोज आप लोडो आप लोग के पासनल डेट्पिकेशन मिल सके जो बिना देर के वीडियो को सुरू करते हैं आदा आप लोगों को अपने mobile ask-in को उपर और आप अपने फोन में player store आप ओप ओपन करेंगे open कर देने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस open हो जाएगा सुगाज यहाँ पे search का अप्शन दिखाईए दे रहा होगा तो आप लोग क्या करेंगे? search ओप आप लोग सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा सबसे पहले ही ऑप्शन में दिख जाता है बिहार पंचायत इलेक्शन 2021 का एक अप्लिकेशन तो आप लोग क्या करेंगे इस अप्लिकेशन को ओपन करेंगे ओपन कर दिन के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा सबसे यहां से आप इस अप्लिकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल कर लेंगे यहां दोस्तो इस अप्लिकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल कर लेंगे तो गाज मेरे फोन में ये application install है तो मैं आपको application प्लिकेच चलता हूँ तो गाज यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे फोन में विहार पंचायद का application यहाँ पे download है तो गाज हम इसाइप को open कर लेते हैं open कर देने के बाद आपके सामने कुछ इसतरा का interface open हो जाएगा सुगाज यहाँ से आप result चेक कर सकते हैं सुगाज यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नवांकन सुची 2021, चुनाप परणाम 2021 search in voter list, candidate, सुथदा बहुत सारा option यहाँ पे दिया गया है सुगाज हम लोगों को बिहार में पंचाय चुनाप का result देखना है तो कैसे चेक करेंगे सुगाज सेकेंड option में मिलता है चुनाप परणाम 2021 तो आप लोग क्या करेंगे चुनाप परणाम 2021 वाले option पे क्लिक करेंगे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस open हो जाएगा सुगाज मैं थोड़ा जूम करके दिखा जाता हूँ सुगाज यहाँ पर लिखा हुआ है मतदान चरन चुने यानि आपका कौनसा मतदान है यानि 90 चरन है आठवा चरन है पहला चरन है दूसरा चरन है तो यहाँ पर आप लोग select करेंगे तो गाज नीचे एक option मिलता है select का तो आप लोग क्या करेंगे select पे click करेंगे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर दिया गया है phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, phase 5, 6, 7, 8, 9 यहाँ पर कुछ इस तरका interface दिया गया है आपका जो भी phase में चुनाब हुआ है उस phase पर click करके आप यहाँ से result चेक कर सकते हैं तो गाज मैं आपको 90 चनल का result आपको दिखाता हूँ तो गाज आप लोग क्या करेंगे phase 9 पर click करेंगे click कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरका interface ओपन हो जाएगा सुगाज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बहुत सारा option दिया गया है ग्राम पंचायद के सदस, ग्राम कचाहरी के पंच, ग्राम पंचायद के मुखिया, सरपंच और पंचाय समित्ती के सदस और जीला परसत के सदस, कुछ इस तरका interface आपके सामने खुल जाएगा सुगाज यहाँ पर हम मुखिया का result यानि ग्राम पंचायद के मुखिया का result आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, ग्राम पंचायद मुखिया के result पे click करेंगे click कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरका interface open हो जाएगा सुगाज यहाँ पर बहुत सारा option दिया गया है पहला option है पद का नाम तो आप इसमें ग्राम पंचायद मुखिया का selection कर लेंगे second option है जीला, तो हम क्या करते हैं, click करते हैं click कर देने के बाद यहाँ पे आप लोग को जीला select कर लेना है यानि जो भी जीला में आपका चुनाब हुआ है वो यहाँ पे आप लोग select कर देंगे select कर देने के बाद नीचे एक option मिलता है परखंड का तो आप लोग क्या करेंगे, परखंड चूज कर लेंगे आपका जो भी परखंड है आप यहाँ से select कर सकते हैं नीचे पंचायत का नाम दिया गया है आप जो भी पंचायत से related है वो यहाँ पे click करेंगे, जा दस्तों आप जो भी पंचायत से belong करते होंगे वो यहाँ पे आप लोग click कर देंगे click कर देने के बाद नीचे एक option मिलता है so का तो आप लोग क्या करेंगे, so बाले option पे click करेंगे click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा यहाँ से आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सा मुख्या कहां पे जीता है और कितना भोट से जीता है तो आप भी इस तरह से अपने phone में बिहार पंचाय चुनाब का result आसानी से check कर सकते हैं तो आज के वीडियो वैसे इतना ही आपको वीडियो कैसे लगी comment करके ज़रूर बतेएगा और आपके लिए ऐसे technical वीडियो लाता रहूँगा तब तक के लिए जाहिन बंदे वातरम